हेलो एवरीवन, कभी कभी ऐसा होता है कि सब कुछ हमारे फेवर में नहीं रहता है और चीज़ें हमारे अगेंस्ट जाती हैं। हमें एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेशन होती है कि हमें उम्मीद होती है, हमें एक्सपेक्ट करते हैं कि आज हमारा सब कुछ सही होगा और अचानक से सब कुछ हमारा गलत हो जाता है। कुछ ऐसा ही हुआ आज हमारे साथ। आप सभी को पता है कि आज 22 मार्च को हमारा सुप्रीम कोर्ट में केस लगा हुआ था कि स्टे हटने के लिए, कि सारे केसेस जब हाई कोर्ट से ख़त्म हो जाएंगे तो स्टे हटने के लिए 22 मार्च को डेट दी गई थी। तो सुप्रीम कोर्ट में जो है कोर्ट नंबर 11 में हमारी जो सुनवाई थी वो आइटम नंबर 56 में ये मेंशन था। लेकिन जो अदालत है वो कोर्ट जो थी वो 40 नंबर तक सुनवाई करने के बाद, शायद 41 तक सुनवाई करने के बाद जो है बिना किसी नोटिस और अर्लियर नोटिस और बिना किसी अनाउंसमेंट के जो है कोर्ट एडजर्न हो जाती है हाफ टाइम में ही। तो इस चीज़ का किसी को भनक नहीं था। जैसे ही सारे जजेस और सारे वकील बाहर जाने लगते हैं तो हमारी तरफ से जो अपनी वकील की गई थी मीनाक्षी अरोड़ा मैम, उन्होंने बहुत जो है अच्छे से रिस्पांस किया और उन्होंने जजेस को रोकते हुए चीज़ कहा कि जो एक मैटर है काफ़ी इमरजेंसी है और उस लेखपाल भर्ती के सब संबंध में उन्होंने बताया और ब्रीफ कराया कि कितने बच्चे जो है रिज़ाइन करके आए हैं, वो सारी चीज़ उन्होंने अपनी रखी। लेकिन जजेस की तरफ से वैसा रिस्पांस नहीं आया जैसा होना चाहिए था कि उन्होंने बात को गंभीरता से नहीं लिया और जस्ट कि वो उठे और चले गए। तो ये ये थी जो हमारी, ये बात थी जो हमारे फेवर में नहीं आई। लेकिन अगर प्राइवेट वकील नहीं होते तो आज हमारे साथ क्या हुआ होता, शायद हमारे तरफ से कोई बोलने वाला भी नहीं था वहाँ पे और ये केस डायरेक्ट लेफ़्ट ओवर हो जाता। आ, तो और नेक्स्ट डेट कब मिलती कुछ भी पता नहीं था। लेकिन अपनी वकील होने से, अपना वकील होने से वहाँ पे हमें ये फ़ायदा मिला कि हमें जो इसकी डेट मिली है नेक्स्ट डेट वो 8 मार्च को मिल गई। जबकि अन्य केसेस में जो आज हियरिंग हुई उसमें जो डेट मिली है वो काफ़ी काफ़ी आगे की मिल गई है, जैसे मई और जून की डेट मिल गई है। लेकिन इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो डेट डेट मिली है वो आठ मार्च आठ मार्च की डेट मिली हुई है, सॉरी आठ अप्रैल की डेट मिली हुई है और ये अपना आइटम नंबर 56 पे लगा हुआ था। तो हमें एक नज़दीकी डेट मिल गई है। ये तो एक हम बेनिफिट कहेंगे जो हमारी सुप्रीम कोर्ट टीम थी और जो उन्होंने वकील किया था उसका हमें फ़ायदा मिला। और नहीं तो, तो सरकार की तरफ से तो कोई गया ही नहीं था, तुषार मेहता सर गए ही नहीं थे। और मैम ने कम से कम इस चीज़ को डिफेंड किया और एक नियरेस्ट डेट हमारे लिए मिली। तो अब आठ अप्रैल तक का वेट किया जाए या उसके पहले भी हम कुछ कर सकते हैं, क्या कुछ किया जा सकता है? तो इसके दो ही ऑप्शन हैं, या तो आठ आठ अप्रैल तक वेट किया जाए और या फिर सरकार के ऊपर दबाव बनाया जाए कि किसी तरह से अर्जेंसी ले करके इस केस को जल्दी से जल्दी लिस्ट कराया जाए हियरिंग के लिए।
अगली जो हाई कोर्ट में एक सुनवाई होनी है वो आपको पता है कि एक अप्रैल को होनी है। वो आपको जो आपका केस था एक इक्यावन तेरह वाला, जो विंध्याचल वाला पर्वत, विंध्याचल पर्वत वाला जो क्वेश्चन था उसके लिए, उसमें जजमेंट रिजर्व है। तो आपके मतलब ये भी सही होगा कि आठ अप्रैल को हियरिंग होगी, उसके पहले एक केस जो बचा है वो भी ख़त्म हो जाए तब। और एक विकल्प ये भी हो सकता है कि हम लोग यूपी ट्रिपल एस सी आयोग के ऊपर प्रेशर बनाएं और उनको किसी तरह से इस चीज़ के लिए हम रेडी करें कि वो जो है हमारे इस केस को अर्जेंसी लगवा करके और इस पर कुछ आगे कार्रवाई करें। तो यही दो विकल्प है। बाकी आप लोगों का जैसा भी ओपिनियन है आप कमेंट में बताइए। और सारी चीज़ें चल रही हैं, अगर कुछ ऐसा होता है तो आपको ज़रूर इतला किया जाएगा, कोई प्रोटेस्ट अगर ऐसा प्लान किया जाता है तो।